हेलो गाइस, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं ACC women T twenty championship का जो यहाँ पर फोर्टीन मैच खेला जाने वाला है कतार वर्सेस सिंगापुर वोमेन्स के बीच। तो उस मैच के प्रीव्यू, तो यहाँ पर प्रीव्यू और match analysis शुरू करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। देखिए, अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग का, तो आपको क्या करना पड़ेगा, हमारे telegram channel को ज्वाइन करना है। तो देखिए, आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर वहाँ पर target win fantasy लिख के सर्च कीजिए और वहाँ पर आपको 1.5 के प्लस उसको वाला जो चैनल मिलेगी वो चैनल आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है। साथ में अगर आपको टेलीग्राम की लिंक चाहिए तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, तो लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हो। तो गाइस, देर की इस बात की, आप अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए फाइनल स्मॉल लीग की टीम और ग्रैंड लीग के सेशंस के लिए। मैच की बात करें, आप देखिए कल सुबह आठ बजे इंडियन टाइम के अनुसार ये मैच खेला जाने वाला है। यू के M Y S D cricket oval Bangi पर ये लीग का, सॉरी ये पर सारे मैच तो नहीं है, ये मैच खेला जाने वाला है। बिल्कुल क्लियर वेदर रहने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात करें, देखिए यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली बॉलिंग फ्रेंडली तो है, लेकिन देखिए वोमेन्स मैच पर ज़्यादा रन स्कोर नहीं हो रहा है। तो गाइस देखिए, वोमेन मैचेस में ज़्यादा तो रन स्कोर नहीं होते हैं, तो बॉलिंग फ्रेंडली पिच यहाँ पर बेसिकली हो रहेगा, ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे तो आपको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स और बॉलर्स को लेकर टीम बनाना पड़ेगा। तो बात करें एवरेज स्कोर की, सत्तर यहाँ पर एवरेज स्कोर रहता है। और मैच prediction के बारे में बात करें तो देखिए कतार वोमेन्स की टीम यहाँ पर 62% विनिंग चांसेस और सिंगापुर वोमेन्स की टीम यहाँ पर 38% विनिंग चांसेस। तो अब हम बात करेंगे दोनों टीम के probable playing XI with batting order, साथ में यहाँ पर प्लेयर स्टैट्स भी हम देखेंगे। तो कतार वोमेन्स के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पर साहिर नवाब बहादुर जो है ओपनिंग कर सकता है श्रुति बेन राणा के साथ। देखिए बहादुर जो है एक अच्छे बैटर्स है, लेकिन जो डोमेस्टिक पर देखा गया है इन्होंने थोड़ा बहुत अच्छे स्कोर करते थे, इसलिए ये ओपनर भी है। साथ में इनके पास मौका भी है ज़्यादा स्कोर करने के लिए, क्योंकि देखिए ओपन पर आते हैं, साथ में पर अच्छे खेल लेते हैं, लेकिन यहाँ पर उतना अच्छा स्कोर नहीं बना पा रहा है। टफ कंपटीशन है यहाँ पर, हर एक टीम अच्छा है, मतलब उसके स्टैंडर्ड में। श्रुति बेन राणा के साथ ओपनिंग करेंगे, तो इसलिए आपको ये दो प्लेयर्स को ऑब्जर्व करना पड़ेगा। फिर आप चाहे तो इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हो। नंबर तीन की बात करें, ऐसा जो है कैप्टनसी कर रहा है अपनी टीम के लिए एक बहुत ही अच्छे पिक। नंबर चार की बात करें सच्ची दड़वाल। नंबर पाँच पर आएंगे अंजलिन मारे, आर क्वीन। जितने मैचेस जा रहे हैं इनकी एवरेज गिरते हुए जा रहा है, स्ट्राइक रेट भी बहुत नीचे जा रहा है। हीरा अग्रवाल नंबर सात पर आएंगे, बेसिकली एक बॉलर है। आर बनो इमानुएल की बात करें, देखिए आठ नंबर पर खेलेंगे। नंबर नौ पर आएंगे तृप्ति काले, नंबर दस पर आएंगे अलीना खान। तृप्ति काले यहाँ पर ओपनिंग सॉरी यहाँ पर विकेट कीपिंग ऑप्शन पर आपको मिलेगी। नंबर ग्यारह पर देखिए खादीजा इम्तियाज, एच अग्रवाल यहाँ पर एक्स्ट्रा प्लेयर पर रहेंगे। अगर ये खेले तो आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। अभी बात करें सिंगापुर वुमेन्स की प्रॉपर प्लेइंग से विद बैटिंग ऑर्डर के साथ, टेन जे एच ओपनिंग कर सकते हैं जोसलिन पी के साथ। नंबर तीन पर आ सकते हैं सफीना महेश जो कि कैप्टन है अपनी टीम के लिए, थोड़ा यहाँ पर स्कोर करने की कोशिश कर रहे हैं हर मैच में। जी के दिव्या एवरेज प्लेयर है, आपकी टीम पर रहना चाहिए, बहुत ही अच्छे प्लेयर है, मतलब एवरेज स्कोर कर रहा है लेकिन प्लेयर अच्छा है। नंबर पाँच की बात करें देखिए चथरोनी एच है, वीनू के नंबर छः पर आएंगे, अदाबी नंबर सात पर खेलेंगे, रिया भी नंबर आठ पर आएंगे, नंबर नौ पर ईशिता शुक्ला आएंगे, दस नंबर पर जोहना पी, नंबर ग्यारह पर पीयूमी गुरु सिंह है। ये विकेट कीपर ऑप्शन पर रहेंगे। देखिए विकेट कीपर ऑप्शन पर है लेकिन नंबर ग्यारह पर है, इसका मतलब ये है कि इसको सिर्फ विकेट कीपरिंग के लिए ही टीम ने खिला रहा है, लेकिन बैटिंग पर और, और कई पोजीशन पर ये इसका आना मतलब इम्पोर्टेंस नहीं है, तो ये नीचे ही आएंगे और साथ में पर इसका रन मारने का चांसेस भी बहुत ही कम है। तो आप कोशिश करना कि दूसरे टीम के विकेट कीपर को लेने के लिए। अभी हम देखेंगे रिसेंट स्टेट्स क्या है। एस बहादुर ने यहाँ पर देखिए लास्ट दो मैच में जीरो चार रन बनाया। सुदीपन राणा तीन रन ग्यारह रन। आयशा देखिए तैंतीस एक जीरो दो विकेट। बैटिंग से ना हो तो बॉलिंग से आपको कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। सची दड़वाल दस रन सात रन जीरो विकेट दो विकेट, तो ये प्लेयर्स भी आपके लिए अच्छे हो सकते हैं क्योंकि देखिए बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करा रहा है। एंजेलिन मारे आठ रन सात रन तीन विकेट, तो आपके लिए बॉलिंग ऑप्शन के लिए बहुत ही अच्छे पिक्स हो सकते हैं। आर क्वीन इनको आप ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि देखिए बैटिंग बॉलिंग किसी से भी यहाँ पर टीम को कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा है। Hiral Agarwal a good bowling option, तीन विकेट निकाला लास्ट मैच में। आर बैनो इमानुएल, तो इनका भी बॉलिंग पर रिकॉर्ड अच्छा नहीं है लेकिन प्लेयर अच्छा है। जो डोमेस्टिक का स्टेट्स हमने देखा वहाँ पर अच्छे किया। तृप्ति काले दो रन बनाया। देखिए दूसरे टीम का जो विकेट कीपर है वो आ रहा है नंबर ग्यारह पर, लेकिन ये प्लेयर नंबर नौ पर खेल रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे रह सकता है आपके लिए। अलीना खान जीरो रन और जीरो विकेट, तो इसको भी बॉलिंग मिल रहा है लेकिन विकेट्स नहीं निकाल पा रहा है, तो इसलिए ये भी आपके लिए थोड़ा सा कमज़ोर बन जाएंगे। खादीजा इम्तियाज तीन रन बनाया। अभी हम बात करेंगे कतार वुमेन्स के लिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए आपके स्मॉल की टीम पर मस्ट पिक रहना चाहिए। ऐसा है सची धड़वाड़ है, एंजेलिन मारे है, हीरा अग्रवाल है और तृप्ति काले है। ये हो गई छः पाँच प्लेयर्स। और यहाँ पर ये दो जो ओपनर है बहादुर और राणा, इन दोनों में से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। साथ में यहाँ पर आप खदीजा इम्तियाज के साथ जा सकते हो। तो दूसरी टीम के बारे में बात करें, देखिए सिंगापुर वुमेन्स की तरफ से टेन जे एच लगातार तीन मैच में जीरो पर आउट हुए, तो मौका तो मिल रहा है हर एक मैच पर लेकिन कुछ नहीं कर पा रहा है, तो इसलिए और एक मैच अगर टीम इनको मौका दे तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा अच्छा कर सकता है, तो आपको आपके टीम पर ले सकते हो। जोसलिन भी इसका भी सेम हाल है, देखिए जीरो पर आउट हुए।
सबीना महेश छः नौ उन्नीस रन किए एक विकेट के साथ लास्ट मैच में, तो थोड़ा सा अच्छा स्कोर कर लेते हैं। देखिए अगर टीम ने सत्तर रन बनाया है, साठ रन बनाया है, तो वहाँ पर अगर कोई भी प्लेयर दस या पंद्रह रन कर जाए तो आपके लिए बहुत ही वो इंपॉर्टेंट पॉइंट रहने वाला है। तो ऐसे आपको थोड़ा सा प्रेडिक्ट करके प्लेयर्स को लेना पड़ेगा। जैसे कि जी के दिव्य को आप देखिए जीरो चार पच्चीस एक जीरो जीरो, मतलब थोड़ा सा रन भी कर रहा है, थोड़ा सा विकेट ले रहा है, तो आपके लिए एवरेज पिक बन जाएंगे। चतुरानी यही है उतना अच्छा नहीं रहने वाला है, बॉलिंग बैटिंग हर तरफ में यहाँ पर फ्लॉप जा रहा है। वेन्यू के देखिए दो मैच पर फ्लॉप होने के बाद एक मैच पर अच्छे स्कोर किया, अदा भी जीरो जीरो तीन रन और दो विकेट निकाला एक मैच पर, तो आपके लिए एक थोड़ा सा बॉलिंग ऑप्शन पर अच्छे हो सकते हैं। रिया भी, इनको भी कुछ मतलब मौका मिलने के बाद भी कोई अच्छा नहीं परफॉर्मेंस आ रहा है। इशिता शुक्ला चार रन एक रन और जीरो विकेट। जोहाना पी कोई भी रन नहीं बनाया। पीयूमी गुरुसिंघे दो मैच खेल के चार रन किए, तो उतना अच्छा नहीं रहने वाला है आपके लिए। तो ये टीम से, सिंगापुर वुमेन्स की टीम से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग की टीम पर मस्ट पिक रहना चाहिए, आप एक बार देख लीजिए। सबीना महेश, जी के दिव्या, वेनु के अडाबी और इशिता शुक्ला, ये हो गई पाँच। बाकी आप बात करें यहाँ पर आप जोहाना पी और गुरु सिंह इन दोनों में से किसी को ले सकते हो, तो मेरे हिसाब से गुरु सिंह को छोड़ के जोहाना पी को लेना आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि देखिए विकेट कीपर होकर बहुत ही नीचे आ रहा है। अब हम देखेंगे स्मॉल लीग पर जो कैप्टन और वाइस कैप्टन के बिल्कुल डिफॉल्ट चॉइस रहने वाले हैं, सची धड़वाल, आयशा, एंजेलिन, सफीना महेश। तो ये चार प्लेयर्स को आप स्मॉल लीग पर एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन यूज कर सकते हो, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आप ग्रैंड लीग चॉइस के समय बारे में बात करें, आडा हसीन, हीरल अग्रवाल, विनू कुमार, तृप्ति काले, इशिता शुक्ला, तो ये पांच प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो, रोटेशन में ट्राई कर सकते हो। साथ में यहाँ पर ग्रैंड लीग पर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, आपके लिए बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्टेट्स एनालिसिस के बाद। अभी चलते हैं डेमो की तरफ, वहाँ पर हमने स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन वो फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिलेगी, तो आप वहाँ पर जाइए, डिस्क्रिप्शन पर लिंक में क्लिक कीजिए और डायरेक्टली हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आपको टॉस के बाद लाइनअप आने के बाद फाइनल टीम मिल जाएगी। देखिए वोमेन्स मैचेस में क्या होता है, ज़्यादातर लाइनअप नहीं आते तो वहाँ पर हम टीम नहीं दे सकते, क्योंकि देखिए हमारे पास एक पूरे लाइनअप रहेगा, मैच के बारे में पूरी जानकारी रहेगा, तभी हम वो मैच पर टीम बना सकते हैं, खेल सकते हैं। तो आप ये मत कीजिए कि लाइनअप ना भी आए तो भी आपको टीम चाहिए, तो ऐसे करके आप कोई भी मैच में टीम लगा दो, ऐसा आप मत कीजिए, ऐसा करके आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। तो चलते हैं टीम की तरफ। तो गाइस देखो विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर तीन प्लेयर्स हैं, टी काले, पी गुरु सिंघे और आर बेनो इमानुएल। तो इमानुएल यहाँ पर सबसे अच्छा रहने वाले हैं, जो कि थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करने आएंगे। पी गुरु सिंघे और टी काले नंबर नौ और नंबर ग्यारह पर आते हैं, तो इसलिए इनको आप इग्नोर कर सकते हो। आपके लिए इमानुएल अच्छा पिक रहने वाले हैं। देखिए बैटिंग ऑप्शन पर एस नवाब, एस धड़वाल, उसके साथ रहेंगे आप देखिए जे यहाँ पर पूर्णाकरण, तो जोहाना पी जो है वो यहाँ पर रहने वाले ये तीन प्लेयर्स। बाकी प्लेयर्स को आप एक हाथ को यहाँ पर ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो, नहीं तो आप चाहे तो ये स्मॉल लीग का सेम प्लेयर्स को ही ग्रैंड लीग पर ले जा सकते हो। ऑलराउंडर्स की बात करें, ऐसा है, ए फासिन है, एस महेश है, जी दिव्या है। तो ये चार क्यों है? देखिए चार चारों के चारों को यहाँ पर बैटिंग बॉलिंग दोनों करने का मौका मिलेंगे, तो वहाँ से ये चार हमारी टीम पर सेफ पिक रहेगा। वी कुमार और ए खान आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छे पिक्स बन सकते हैं, नहीं तो आप चाहे तो ये चार को ही ग्रैंड लीग पर ले जा सकते हो, क्योंकि देखिए ये वुमेन्स मैच में उतना ज़्यादा अंतर नहीं होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंशियल पिक्स आए आपके टीम पर और ग्रैंड लीग जीता कर जाए। आपको सिर्फ एक से दो, मैक्सिमम एक से दो ही चेंज आपको करना है। आप चाहे तो बाकी नौ से दस प्लेयर्स को सेव रख सकते हो। बॉलिंग की बात करें, देखिए अंजलिन है, सी अभयरत्न है, उसके साथ एच अग्रवाल, ये तीन प्लेयर्स आपके लिए टॉप चॉइसेस पर रहने वाले बॉलिंग सिस्टम पर। बाकी प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग पर जरूर ट्राई कीजिए। कैप्टनसी और वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में बात करें, बिल्कुल सेफ कैप्टन यहाँ पर है आयसा और ए भासिन यहाँ पर सेफ वाइस कैप्टन। आप चाहे तो यहाँ पर एस धाड़वाल के साथ जा सकते हो, ये आपके लिए एक दूसरा कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइस रहने वाला है। अभी टीम सेव करके आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ, वहाँ पर आपको थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। देखिए यहाँ पर आर बने वाले विकेट कीपिंग ऑप्शन पर एस धाड़वाल, एस नवाब और जे पूर्णाकरण जोहाना पी है यहाँ पर बैटिंग ऑप्शन पर, जी दिव्या, एस महेश, जी ए भसीन और ऐसा यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ रहने वाला है। देखिए आप ए भसीन की जगह जी दिव्या को भी ग्रैंड लीग पर एक टीम पर कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। और तो हम आपको मैं बताता हूँ, एंजेलिन, एच अग्रवाल और सी अभयरत्न आपके लिए बॉलिंग सेक्शन पर रहने वाला है। तो हमारा टीम का फिलहाल कैप्टन है आयसा और ए वासिन। ग्रैंड लीग पर आप कौन कौन से प्लेयर के साथ ट्राई कर सकते हो एक बार देख लीजिए। एस धड़वाल है, जी दिव्या है, एस महेश है, एंजेलिन है और यहाँ पर आर बने इमानुएल। तो ये पांच प्लेयर्स के साथ बिल्कुल ग्रैंड लीग पर एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन जा सकते हो, आपके लिए बहुत ही अच्छे पिक्स रहने वाले हैं ग्रैंड लीग पर। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारा telegram channel पर, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिलेगी। तो आप अभी के अभी हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको लाइन अप आने के बाद स्मॉल लीग के फाइनल टीम के साथ साथ चार से लेकर छः तक ग्रैंड लीग के ऑप्शन मिल जाएंगे, जहाँ से साथ से लेकर आप खुद की अच्छे अच्छे ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको वीडियो यहाँ पर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।